लेनोवो एक काफी पॉपलर ब्रांड है इंडिया और ग्लोबली लेकिन लेनोवो के बारे में कुछ ऐसी बात है जो शैद आप लोगों नहीं पता होंगी जैसे कि जो लेनोवो है न वो 1984 में चुरूई थी यह कंपनी और याने की कंपनी तीस साल से जादा पुरानी है और उस सामें उस कंपनी का नाम लेनोवो नहीं लेजेंड हुआ करता था और यह कंपनी चाइना के अंदर फाउंड हुई थी और 1990 में इनोंने अपना पहला कंप्यूटर निकाला था जिसका नाम था लेजेंड PC जो कि उस सामें काफी ज्यादा सक्सेस्फुल हुआ था लेकिन 2003 में इनोंने अपना नाम चिंज कर दा लेजेंड से और यह हो गया लेनोवो और उस सामें लेनोवो ब्रांड को पॉपलर करने के लिए इनोंने 30 मिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट करी थी यानि कि 30 मिलियन डॉलर इनोंने सब एड़टाइसिंग पे खर्चा किया था लोगों को यह बताने के लिए कि मार्केट में लेनोवो नाम दी कोई नई चीज आ गई है और देखा जाये तो IBM का जो परसनल कम्प्यूटर का जो बिजनेस था वो खरीदा गया था 1.75 बिलियन डॉलर में और अभी की बात करें तो लिनोवो आज क्रेट में नंबर वन पीसी में करें पूरी दुनिया के अंदर यानि की पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा लेप्टॉप और जो कम्प्यूटर बिखते है ना वो सारे लिनोवो के ही बिखते है और इसका जो मार्केट शेर है वो है पूरे 22% और बात करें ना तो लिनोवो ने 2014 में मोटरोला को भी खरीदा था गूगल से और वो खरीदा था 2.91 बिलियन डॉलर में लेकिन एक इंट्रेस्टिंग बात बताओं आपको सबसे पहले गूगल ने जब मोटरोला को खरीदा था था 12.5 बिलियन डॉलर में वो भी 2011 में और बात मोटरोला का जो मॉबाइल फोन का जो बिजनस था ना सिर्फ वो ही बेचा था लिजन वो और बाकी जितने भी मोटरोला की चीज़ए थी ना वो सारी गूगल ने अभी भी अपने पास रखी है और इसमें जो मेन चीज है ना वहे उसके पेटेंट से और अगर हम वो अपने दूसरे बिसनेसे और जो मॉबाइल फोन वाला बिसनेस है उससे कमाते हैं और क्या आप लोग को पता है कि जो IBM कंपनी थी उसका जो सबसे पॉपलर प्रोड़क्ट था वो था उसकी थिंग पैड की सिरीज याने कि जो थिंग पैड लैप्टॉप आते थे IBM के वो काफी जादा rough and tough होते थे और business use के लिए यूज किये जाते थे और यह सेम चीज़ लैप्टॉप ने भी continue रखी उसने अपने थिंग पैड वाले लैप्टॉप को बहुती जादा rough and tough बनाया और business organization आज की रेट में भी लैप्टॉप के ही थिंग पैड को prefer करती है और business series में जितने भी लैप्टॉप होते है ना तो उनमें सबसे जादा जो लैप्टॉप है वो लिनोवो के ही बेचे जाते हैं यहां तक कि जो थिंग पैड है ना वो यहां तक कि 1990s के जमाने से नासा यूज कर रही है यानि कि 1995 के बाद नासा के जितने भी space shuttle fly हुए ना सब के अ लेकिन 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 लेनोवो के साथ सब कोच अच्छा हुआ ऐसी बात नहीं है 2015 में छोटी सी controversy होगी थी वो यह थे कि लेनोवो को पकड़ा गया था कि वो अपने laptops के अंदर एक malware को जान बूच के डालके देते हैं जिसका नाम है Superfish जो कि जब भी आप कुछ अब तो आपको फालतू के ads दिखाता है तो वाइरस वगेरा भी लिनोवो के laptops में पाए गए है कुछ सामें पहले तक तो यह भी एक जानने वाली बात है आप लोग के लिए तो यह थी कुछ unknown facts लिनोवो के बारे में और आपको इन में से कौन सा facts अबसे बढ़ी आलगा तो कमेंट में बताना और यह भी कमेंट में बताना कि अकले Friday facts किसकी उपर आए थेंक्यू आपका वीडियो देखने के लिए मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में गुड़ बाई